नमस्कार दोस्तों मैं हूँ सोरव और आपका बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने चैनल इट स्कूल पे दोस्तों आप में से बहुत सारे व्यूर गूगल मैप्स को तो जूज करते ही होगे तो वीडियो में आगे बनने से पहले अगर अभी तक हमारी वीडियो को आपने लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक जिरूर कर दे और चैनल पे नए आया है तो चैनल को सब्सक्राइब जिरूर कर दे और साथ ही साथ नोटिफिकेशन बेल को जिरूर दुबा दे ताक ज़र आप भी अपने business की location को add करना चाहते हैं तो वीडियो के अंत तक बने रहे हैं आपको search google maps की option के साथ तीन lines दिखाई दे रही होगी आपको simply उस पे click कर देना है तीन lines पे click करने के बाद आपके सामने ऐसा menu open हो जाएगा आपको इस menu को नीचे की और scroll करना है जहाँ पे आपको एक option दिखाई दे रही होगी add a missing place आपको उस पे click कर देना है add a missing place पे click करने के बाद आपके सामने एक ऐसा page open हो जाएगा आप जहाँ पे जिस place को update करना चाहते हैं उसके नाम और category के साथ आपको जहाँ पे उसका address भी fill करना होगा जहाँ फिर आप address को update location और map पे click करके भी set कर सकते हैं इतना करने के बाद आपको simply done पे click कर देना है और इसके बाद आपको send पे click कर देना है और इसके बाद आप अपनी location के business hours, website, phone, number और photos भी update कर सकते हैं यहाँ पर हमने अपनी website के business hours को set कर दिया है उसके बाद आपको simply send पर click कर देना है send पर click करने के बाद आपके सामने एक ऐसा message display होगा जिसमें लिखा होगा thanks for improving google maps आपको simply done पर click कर देना है इसके बाद आपको दुबारा तीन dots पर click करना है और वहाँ से आपको your contribution के option को choose कर लेना है your contribution में आपको आपके recent map reviews, photos और edit की details मिल जाएगी यहाँ पर आप देख सकते हैं कि current food shop का जो place हमने add किया था वो successfully google maps में approved हो चुका है तो दोस्तो आज की वीडियो के लिए इतना ही अगर वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को like जिरूर कर दें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें और साथी साथ चैनल को subscribe जिरूर कर दें